अब पवन सिंह के बाद उनकी धर्मपत्नी ज्योति सिंह भी चुनाव लड़ने वाली हैं और इसकी वो तैयारी भी शुरू कर चुकी हैं। Karakat में लगातार उनका आना जाना लगा हुआ है और इसकी जानकारी उन्होंने मीडिया में आके दे भी दी है। अब सवाल ये उठता है कि आखिरकार किस पार्टी से ज्योति सिंह चुनाव लड़ेंगी, क्या है उनकी पूरी तैयारी और पवन सिंह कितना साथ दे रहे हैं उनका, ये सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मेरा नाम है रजत और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। आपको ज्ञात होगा किस तरीके से Karakat में अकेले पवन सिंह जब चुनावी मैदान में रण में उतरे थे तो पूरा माहौल बदल गया था और Karakat की वजह से कई जगह पे बीजेपी को, एनडीए को भारी नुकसान का सामना भी करना पड़ा था। आपने देखा था जो वो माहौल एक पवन सिंह के लिए बना था और जिस तरीके से लोग 20-20 किलोमीटर दूर से, 15-15 किलोमीटर दूर से सिर्फ पवन सिंह को एक बार देखने, उनकी एक झलक को पाने के लिए और एक सेल्फी और एक फोटो खिंचवाने के लिए लोग आ रहे थे, वो जो एक हुजूम देखने को मिल रहा था, इससे तो यही लग रहा था कि पवन सिंह इस बार इस सीट को निकालने में सफल हो जाएंगे। लेकिन वो इस चुनाव को हार जाते हैं, दूसरे नंबर पे रहते हैं। लेकिन अब ये खबर आ रही है कि उनकी धर्मपत्नी ज्योति सिंह जो है वो Karakat विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ने वाली हैं और इसकी तैयारियां उन्होंने अभी से ही शुरू कर दी है। दरअसल बात यह है कि Karakat में ये वादा करने के बाद पवन सिंह की हम लगातार आते रहेंगे, भले गायब हो गए हों, लेकिन उनकी पत्नी ज्योति सिंह लगातार Karakat भ्रमण कर रही हैं, Karakat के लोगों से मिलजुल रही हैं और मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने बताया कि जब मैं Karakat में पवन जी के लिए चुनाव प्रचार प्रसार करने के लिए आती थी तो लोगों से इतनी ज्यादा मेरी कनेक्टिविटी बन गई कि अब मैं आते रहती हूं और यहां के लोगों की बातें सुनती रहती हूं। इसके ऊपर जब उनसे पूछा गया कि क्या विधानसभा को लेकर ऐसी कोई तैयारी चल रही है आपकी, तब ज्योति सिंह बताती हैं कि नहीं, ऐसी कोई अभी तैयारी चल तो नहीं रही है, लेकिन हाँ, अगर कोई पार्टी मुझे टिकट देगी तो मैं चुनाव लड़ूंगी और मैं अपने आप को खुशनसीब महसूस करूंगी। अब आप इस बात को समझ जाइए कि सबसे पहले ज्योति सिंह प्रशांत किशोर से मिलती हैं और ये बात मीडिया में खूब वायरल होती है, लोग इसका खूब चर्चा भी करते हैं कि ज्योति सिंह के साथ साथ पवन सिंह भी Jansuraj ज्वाइन करने वाले हैं और ये माना भी जा रहा था कि हो सकता है ज्योति सिंह को टिकट मिल जाए और ज्योति सिंह चुनाव लड़े Jansuraj से। और अब जिस तरीके से वो Karakat में जा रही हैं, लोगों से मिल रही हैं, लोगों की बातें, लोगों की फरियादें सुन रही हैं, इससे तो यही प्रतीत होता हुआ दिखाई दे रहा है कि ज्योति सिंह को हो सकता है कि Jansuraj पच्चीस में चुनावी मैदान में उतार दे और क्षेत्र होगा Karakat. वही Karakat जहां से पवन सिंह ने पहले भी अपना जलवा बिखेरा है, वही Karakat जहां पे ज्योति सिंह ने जाके पवन सिंह के लिए प्रचार प्रसार किया है, और वही Karakat जिसके बारे में पवन सिंह कहते थे कि मैं यहां एकदम से ईंट, सीमेंट, बालू, रड गिरवा के यहीं पे घर बनवाऊंगा और यहीं पे रहूंगा। हालांकि अगर पवन सिंह की बात की जाए तो पवन सिंह में और ज्योति सिंह में अभी अनबन की खबरें जो हैं वो खूब आ रही हैं। ऐसा लग रहा है कि दोनों में कुछ ज़्यादा ठीक नहीं चल रहा, इनका रिश्ता जो है एक बार फिर से खराब होने को है और इस तरीके के खबर भी आ रहे हैं। आपको याद होगा किस तरीके से वो ज्योति सिंह का ऑडियो वायरल हुआ था जिसमें ज्योति सिंह बता रही थी कि जो पवन सिंह है अब उनके ऊपर ध्यान नहीं देते और वो जल्दी ही तीसरी शादी करने वाले हैं। और उसके बाद एक बार फिर से पवन सिंह और ज्योति सिंह के रिश्तों के ऊपर ग्रहण लगता हुआ दिखाई दे रहा था और तब से लेके अब तक उनके रिश्तों में ज़्यादा कुछ सुधार हुआ नहीं है। तो भले पवन सिंह का साथ न मिल रहा हो, लेकिन पवन सिंह के साथ आने की वजह से, पवन सिंह की बीवी होने की वजह से Jansuraj जो है उन्हें एक मौका दे सकता है और विधानसभा चुनाव में वो Karakat से अपना भाग्य आजमा सकती हैं। मतलब प्रशांत किशोर ये चाहते हैं कि पवन सिंह का जो एक नाम इनके साथ है, नाम जुड़ा हुआ है, उस नाम का फायदा ज्योति सिंह को मिल सकता है और जितने लोग पवन सिंह को जानते हैं वो ज्योति सिंह को वोट कर सकते हैं, ऐसा माहौल अगर बनाया जाए तो। और इसी वजह से Karakat में लगातार जाके ज्योति सिंह भ्रमण कर रही हैं, लोगों से मिल रही हैं, लोगों की बातों को सुन रही हैं। मतलब यह ऐसा माना जा सकता है कि Jansuraj विधानसभा चुनाव 2025 में ज्योति सिंह को अपना उम्मीदवार Karakat से घोषित कर सकती है और इसकी तैयारियां अभी से शुरू हो चुकी है। बाकी आपको क्या लगता है, क्या ज्योति सिंह Karakat से चुनाव लड़ेंगी? तो जिस तरीके से पवन सिंह के लिए ज्योति सिंह Karakat में खड़ी थी, क्या पवन सिंह भी उनके लिए वोट मांगने आएंगे? क्या दोनों जो हस्बैंड वाइफ हैं उनमें जो ये अभी रिश्ता खराब चल रहा है, चुनाव आने से पहले ये रिश्ता ठीक हो जाएगा जैसा देखने को मिला था Karakat में? कई सारे सवाल हैं इसके ऊपर, आपके क्या विचार हैं, आपको क्या लगता है? कृपया कमेंट करके अपना विचार हम तक पहुंचा सकते हैं। बाकी आप देख रहे हैं Janta Junction और मेरा नाम रजत है।